अज़ बच्चों, आज हम सवय्या, जो है इसमें प्रथम सवय्या के कठीं शब्दों के अर्थ कर रहे हैं कठीं शब्दों के अर्थ यह दिया आपको पता हूँ तो आप इसका अर्थ आसानी से समाज सकते हैं और यही शब्द आपके बहुँ विकल्पी प्रश्णों में काम में आने वाले हैं तो पहला शब्द है पाएनी पाएनी का तादपरे है पाउ दूसरा शब्द है नुपुर नुपुर कहते हैं पायल को फिर आता है मंजू मंजू होता है सुन्दर कटी कटी यानि कमर किंकीनी किंकनी करधनी को कहते हैं करधनी कमर में पहने जाने वाला एक गैना होता है लसे यानि सुन्दर लगती है पट यहाँ पर वस्त्र को कहा गया है जो वस्त्र धारण किये हैं पीत यानि पीला हिय यानि हृदे हुलसे यानि आनदित होना बनमाल शब्द का आर्थ है फूलों की माला सुहाई होता है सुशोभित होना यानि सुन्दर दिखाई देना किरीट मुकुट को कहते हैं सिर पर पहना जाता है द्रिग शब्द जो आया है आखों को कहा जाता है आखे मतलब है इसका उसके बाद मंद यानि धीमी मुक्चंद यानि चांद सा मुक चांद के जैसा मुखड़ा होता है फेस होता है उसे चांद सा मुक कहते हैं कवीनिया पर मुक्चंद शब्द का प्रेयोग किया है उसके बाद शब्द आ रहा है जुनहाई जुनहाई चांदनी रात को कहा जाता है जग मंदिर जग मंदिर संसार रुपी मंदिर को कहा जाता है जग यानि संसार मंदिर यानि टेमपल या मंदिर देवाले भी से कहते हैं श्री ब्रजदूले श्री ब्रजदूले या बश्री कृष्णी को कहा है और सहाई शब्द जो है वह सहायक के लिए प्रयुक्त हुआ है इसी प्रकार के और वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू फॉर वाचिंग और अगर आपको इसी से सम्मंदित बुक्स परचेज करनी है जिसमें बहुवी कलपी प्रेशनी भी होंगे तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लिजे वहाँ पर हमने कॉंटेक नमबर दिया है एदि आपको इसी परचेज करनी है तो थेंक यू फॉर वाचिंग अगर